मैंने ऐसे लोग देखें जो पांच महीने की प्रेग्नेंसी में अब और्शन कराना चाहते हैं एक काईदा होना चाहिए कि इतने समय में ही ऐसा किया जा सकता है बात ये नहीं है कि ये बहतर है ये वो जीवन को संभालने का एक इंसानियत भरा तरीका बेहत ज़रूरी है हार्टबीट लॉव में ये कहा गया है कि जो महीला धड़कते दिल वाले किसी भी प्राणी को मारती है या उसका अबॉर्शन करती है वो तुरंत अपरादी के लाएगी और ये अमेरिका जैसे विकसित देशा कानून है और जाहिर है कुछ ऐसे मामले भी है जिन में रेप की वज़े से प्रेगनेंसी होती है टीनेजर्स में प्रेगनेंसी होती है और गर में पल रहे बच्चे में कम्या होती है पर फिर भी महिलाओं को उन बच्चों को जन्म देना पड़ता है तो क्या आप कहेंगे कि ऐसा कानून ठीक है जिससे महिला का अपने ही गर पर अधिकार नहीं रहता देखिए मैं ऐसे कानूनों का समर्थन नहीं करता ठीक है पर साथ ही मैं चाहता हूँ कि आप इसे एक बहतर नजरीय से देखें इस देश में कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी ही बेटियों को मार दिया है मैं विशेश रूप से बेटियों की बात कर रहा हूँ क्योंकि लड़कों के साथ ऐसा ज़ादा होता है लड़कों के साथ भी ऐसा होता है क्योंकि पिता मानते हैं आखिर तुम मेरे बच्चे हो अगर तुम मेरे हिसाब से नहीं चले तो मैं तुम्हें मार दूँगा ऐसा हुआ है या नहीं एक या दो नहीं ऐसी इतनी बड़ी संख्या में हुआ है कि आप उस संख्या को अंदेखा नहीं कर सकते संख्या इतनी बढ़ चुकी है तो यह अधिकार कहां से आता है क्योंकि तुम मेरी वजह से पैदा हुए हो इसलिए तुमको वही करना होगा जो मैं चाहता हूँ वरना मैं तुम्हें मार डालूँगा तो इसी तरह यह मेरी कोख है मैं जो चाहे वो करूँगी ऐसा नहीं हो सकता साथ ही एक महिला को अपनी मर्जी से जो चाहे करने की आजादी है पर आजादी का मतलब यह नहीं है कि आप किसी भी हद तक यह जिम्मदार हो जाएं तो मैं कहूंगा कि पाँच है यह दस यह बारह यह चौदास अपतहा के भीतर आपको बच्चे को गिरा देना चाहिए अगर आप उसे नहीं चाहते पर बच्चे को बढ़ने देना मैंने ऐसे मामले देखे हैं मैं यह विशेश उरूप से इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने लड़कियों को देखा है उनके बॉइफरेंड है और वे प्रेगनेंट हो गई है अब पाँच महीने की प्रेगनेंसी है यह वाकिए कुछ महीने पहले मैंने सुना और उसके और उसके प्रेमी में लड़ाई हो गई और वो चला गया अब वो अबॉर्शन कराना चाहती है ये ठीक नहीं है आपका ऐसा करना ठीक नहीं है अगर ऐसा रेप की वजह से हुआ है तो इसे रोका जा सकता है, है न? अगर कोई दूसरी वजह है तो रोका जा सकता है मेरे हिसाब से हम कुछ हफ्तों की संख्या तै कर सकते है मेरे हिसाब से 48 दिन से पहले अबॉर्शन हो तो सबसे अच्छा है पर कभी-कभी शायद किसी महिला को पता ही न चले कि वह प्रिगनेंट है इसलिए 10 सप्ता, 12 सप्ता या शायद 14 सप्ता की अनुमती होनी चाहिए पर आप 25 या 30 सप्ता के बाद अबॉर्शन की कोशिश नहीं कर सकते ये अच्छा नहीं है क्योंकि वह जिन्दा है, एक जिन्दा जीव है आपको ये समझना चाहिए धर्ती के सभी प्राणियों में से एक गर्ब एक जीव के तौर पर सबसे बेचारा जीव है है ना अगर आप एक दो साल के बच्चे को भी नुकसान पहुचाने की कोशिश करेंगे तो वो काटेगा, वो लड़ेगा उसके पास कोई बचाव है एक गर्ब पूरी तरह से आपकी दया पर जिन्दा है आपको उसके साथ पूरी करुणा के साथ बरताफ करना चाहिए अपनी सुविधा के कारण आप जो चाहें वो नहीं कर सकते साथ ही क्या ये किसी दूसरे को ताय करना चाहिए नहीं उस महिला को ताय करना चाहिए इस बारे में कोई सवाल ही नहीं है पर साथ ही एक काईदा होना चाहिए कि इतने समय के भीतर ही ऐसा हो सकता है बच्चे के बड़े होने के बाद ये बताने वाली कई स्टेडीज मौजूद है कि बच्चे में मा के प्रती भावनाएं भी होती है आप उस जीव को नहीं मारते जिसमें भावनाएं है ना वो एक अलग अपराद है तो मेरे हिसाब से दोनों पक्ष हद पार कर देते हैं यही समस्या है आईए एक इंसानियत भरा और प्राक्टिकल तरीका अपनाएं क्यों? आप किसी चीज के साथ या खिलाफ क्यों है? यह एक जीव का सवाल है है ना? हम इस जीव को कैसे संभालते हैं? मैं इस जीवन को कितने सम्मान से संभालता हूँ? ऐसा हो रहा है यह कल या एक दिन पहले मुझे कुछ पता चला बताया गया है कि देश में पुरुष महिला अनुपात में सुधार हुआ है बढ़ाई हो पर इस साथ ही महिलाओं की संख्या कम क्यों थी? जो बच्चियां बाद में पैदा होती है कि क्यों उनके पास सोनोगराम नहीं होता बस बच्चा पैदा होता है और वो लड़की निकलती है एक आसान काम जो गावों में होता है वे बस धान के कुछ दाने उस बच्चे के मुँँ में डाल देते हैं वो दाने कहीं फस जाते हैं और बच्चा एक भयानक मौत मरता है सिर्फ इस लिए कि वो लड़की है तो अब अगर मैं पांच-छे महीने के गर्ब को खतम कर सकती हूँ तो दस महीने बाद क्यों नहीं जब बच्चा पैदा हो चुका है मैं कह रहा हूँ कि यह तर्क हद पार कर देगा आपको साबधान रहना होगा इसका साथ देने के लिए क्योंकि बाद में क्या होगा हमारे आज के काम कल क्या रूप ले लेंगे लोग उन्हें किस हद तक ले जाएंगे हमें इस पर ध्यान देना होगा क्योंकि मैं जो कह रहा हूँ वो कभी-कभी नहीं होता कुछ ही लोग पकड़े जाते हैं हजारों बच्चे मारे गए हैं क्योंकि अगर पांच दिन का बच्चा मर जाए तो लोग ये सोचेंगे कि बच्चे को कुछ हो गया था मौजुदा शिश्यु मृत्युदर है तो पर कितने प्रतिशत असल में शिश्यु हत्या है ये कोई नहीं जानता ठीक है तो हमें साफधानी रखनी होगी कि हम चाहते क्या है बात ये नहीं है कि ये बहतर है या वो जीवन को संभालने का एक इंसानियत भरा तरीका बेहस जरूरी है है ना झाल झाल झाल